सो hello guys, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to the my new video. तो गाइस आज हम खेल रहे हैं evil nun 2। और गाइस मैं आपको बता दूं, हमें evil nun ने यहां बहुत दिनों से पकड़ कर रखा है, हम यहां से बाहर नहीं जा पा रहे हैं। लेकिन हमें किसी भी तरह से evil nun से बचकर निकलना होगा, तभी हम अपने घर वापस जा सकते हैं। तो गाइस आप बिल्कुल टेंशन मत लेना, क्योंकि आज हम evil nun को नानी याद दिलाने वाले हैं और यहाँ से स्केप करने वाले हैं। गाइस आप यहाँ पर देख सकते हो हमने मिरेकल रेसिपी बना लिया है, बट यार इसे हम अपने हैंड से नहीं निकाल सकते। रेसिपी को यहाँ से निकालने के लिए हमें किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी और उसी चीज़ की तलाश में हम इस घर में भटक रहे हैं। और गाइस मैं आपको बता दूं, मिरेकल रेसिपी की मदद से ही हम evil nun को नानी याद दिलाने वाले हैं, और वो कैसे आपको आगे पता चलेगा वीडियो में। तो गाइस वीडियो को एंड तक देखिए और चैनल को subscribe कीजिए। अभी हम सबसे पहले क्लासरूम में जाने वाले हैं और वहाँ पर देखेंगे हमें रेसिपी निकालने के लिए कुछ मिलता है या नहीं। लेकिन गाइस हमें ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना है, क्योंकि वहां पर हो सकती है evil nun, जो कि भाई यार बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। और भाई उसके साथ एक होता है, क्या बोलते हैं भाई उसको, गमी रमी समी, भाई क्या है वो शैतान मुर्गा भाई। सॉरी गाइस मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा है, जिसको याद होगा वो भाई कमेंट में बताना। और गाइस हमने यहाँ पर चेकिंग करना शुरू कर दिया है। वो भाई ये क्या है? ये तो कैंटीन है भाई साहब। मुझे लगता है इसमें हम मिरेकल रेसिपी को निकाल सकते हैं। उसके बाद हम देखेंगे मिरेकल रेसिपी का कमाल। जादुई नुस्खे से हम बदला लेंगे नन और उसके शैतान मुर्गों से। आप बस बने रहिए वीडियो पे। चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करिए। यार आप लोग मेरे साथ बहुत गलत करते हो भाई, मतलब आप कर क्या रहे हो मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है भाई। आप खुद देख लो आप क्या कर रहे हो भाई। आपने तीन हजार घंटा वॉच टाइम कंप्लीट कर दिया है भाई, लेकिन अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है। यार ऐसा कौन करता है भाई, जब आप वीडियो देख रहे हो मिनटों तक घंटों में वॉच टाइम कंप्लीट हो रहा है तो भाई यार चैनल को subscribe कर दो यार। अब कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, जल्दी से लाल कलर के बटन को दबाओ और चैनल को subscribe करो। चलो गाइस हमने मिरेकल रेसिपी को भी कैंटीन में भर लिया है। अभी हम इसे नन और उसके शैतान मुर्गों को देने वाले हैं। उसके बाद देखेंगे उनके साथ क्या होता है। तो चलो गाइस अभी हम चलते हैं ऊपर जहाँ पर हमें पकड़ कर रखा जाता है, क्योंकि वहां से हम मिरेकल रेसिपी आसानी से उन्हें दे सकते हैं और वो हमें पकड़ भी नहीं पाएंगे। तो चलो गाइस अभी थोड़ा चौकन्ना रहने की जरूरत है, क्योंकि भाई कभी भी हमारे ऊपर हमला हो सकता है। और गाइस हम यहीं से यहीं से हम उन्हें मिरेकल रेसिपी देंगे भाई। यार हम बिल्कुल आगे नहीं जाएंगे। अरे कोई तो आओ भैया, बाकी टाइम पीछे लगे रहते हो यार, जहाँ भी जाओ कुकड़ू को कुकड़ू को। गाइस यार मुझे लगता है कोई आ रहा है। रुको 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 भाई, ये बनेगा आज का अपना चिकन डिनर भाई। ये तो बच गया, ओपी बोलते भाई। अब भी मजा आया ना बीड़ू, तो ये बनेगा अपना चिकन डिनर। लेकिन यार अपने को तो यहाँ से स्केप करना है ना, और स्केप करने के लिए हमें सभी लोगों को ठीक करना होगा, तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। अगर हम ऐसे ही आगे बढ़ेंगे तो वो हमारा डिनर बना देंगे। तो गाइस हमने एक को तो ठीक कर दिया है, अभी बचा है मोटू और पतलू। वैसे गाइस पतलू आया था बट यार वो बचकर निकल गया, लेकिन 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 भाई इस बार वो हमारे ओर से बिल्कुल नहीं बचेगा। तो चलो गाइस फिर से लेकर आते हैं अपना जादुई नुस्खा। भाई यार वाकई कमाल का चीज है भाई ये। इसको हम evil nun को भी देंगे और उससे चाबी लूट कर भाई हम मेन गेट ओपन करेंगे। उसके बाद हम यहाँ से हमेशा के लिए स्केप कर जाएंगे। अरे आ रहा हूँ भैया, आ रहा हूँ, चिल्लाने का नहीं, थोड़ा सब्र करने का भाई, ये तुम्हारे लिए ही है। रुको गाइस आराम से जाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये तो भाई ठीक हो गया है, बाकी लोग कहाँ है भैया? अरे यो मोटू पतलू कहाँ हो भाई, जल्दी से आ जाओ सारे, तुम्हारा खाना तैयार है। अभी तो भाई यार कोकरे को कोकरे को बोल रहे थे भाई, अभी कोई दिखाई नहीं दे रहा है। जल्दी आओ वरना मैं खुद खा जाऊंगा भाई, मैं बिल्कुल मजाक नहीं करता हूँ, मैं सच में खा जाऊंगा भाई, जल्दी से आ जाओ, खत्म कर दूंगा वरना। आ रहा है गाइस कोई तो आ रहा है भाई, ये तो पतलू है। आजा मुन्ना अभी तेरी बारी है। ये लो भाई कैसा लगा मजा। चलो गाइस अभी हमने दो मुर्गों को ठीक कर दिया है, अभी बचा है ओनली मेन मोटल्ला, जो कि भाई यार evil nun का खास आदमी है। चलो गाइस दोबारा से नीचे जाते हैं और भाई यार रेसिपी लेकर आते हैं। टेंशन बिल्कुल नहीं लेने का, क्योंकि हम यूं जाएंगे और यूं आएंगे। तब तक के लिए आप चिकन डिनर करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ से स्केप कैसे करना है ये पता लगाने की जिम्मेदारी मेरी। चलो गाइस हम फिर से आ गए हैं एटिक में, जहां पर हमने शानदार रेसिपी बनाया हुआ है। सबसे पहले खिलाएंगे, उसके बाद खाएंगे और फिर लास्ट में स्केप करेंगे। हमने कैंटीन को भर लिया है पूरे रेसिपी से। भाई यार बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट खुशबू आ रहा है भाई। गाइस अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कर दो यार, मैं आपका काम आसान कर देता हूँ। देखो भाई आज आपको ओनली भाई यार टेन सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाने हैं भाई, प्लीज यार करवा देना गाइस। बस दस सब्सक्राइबर करवाने हैं भाई यार, कोई मना मत करना गाइस, बहुत ही ज़्यादा छोटा टारगेट है। अगर आज आपने टारगेट कंप्लीट कर दिया तो भाई यार मैं आपके लिए भी शानदार रेसिपी बना कर लाऊंगा, बिल्कुल इसी तरह से। नहीं गाइस ऐसा नहीं, मैं एकदम फाइव स्टार होटल जैसा बना कर लाऊंगा भाई, उससे भी अच्छा, ठीक ना। तो भाई यार सभी लोग टारगेट कंप्लीट कर देना। और अब देखते हैं अपना नेक्स्ट शिकार कौन होने वाला है भाई, जल्दी आओ रे, कहाँ गया मोटल्ला। गाइस आपको क्या लगता है अभी किसकी बारी है, evil nun या फिर वो मोटल्ला गमी रमी समी? चलो जो भी हो, अपने को क्या, अपने को तो बस रेसिपी बनानी है। अरे कोई तो आओ रे, काहे को टाइम वेस्ट करता है। देखो अगर तुम नहीं आओगे तो मैं तुम्हारे दोस्तों को खा जाऊंगा कच्चा। <laughs> यार ये कहाँ मर गए, बाकी टाइम ना बुलाओ फिर भी आ जाते हैं, अभी बुलाने पर भी नहीं आ रहे हैं भाई। गाइस मुझे लगता है आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, इसीलिए इसीलिए कोई भी नहीं आ रहा है। जल्दी से लाइक कर दो यार, फिर देखना वो जरूर आएंगे। और हाँ भाई subscribe भी कर देना।
बेल आइकन भी दबा देना। देखो भाई बेल आइकन दबाने से क्या होगा, टन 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 की आवाज़ आएगी, आवाज़ सुनकर evil nun आएगी और हम उससे चाबी छीन लेगी। उसके बाद हम यहाँ से स्केप कर जाएगी। लाइक कर दिया ना, चलो बहुत बढ़िया। अभी आते ही होंगे हमारे मेहमान। चलो यार थोड़ा बाहर चलकर देखते हैं। हाँ भाई हाँ, आवाज़ तो आ रहा है किसी के आने का, देखते हैं कौन है। ओ भाई आ गया अपना मोटल्ला, जो कि आज का खास मेहमान है। चलो गाइस हमने इसको भी नॉर्मल कर दिया। ओरे भैया evil nun भी आ गई। लेकिन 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 गाइस evil nun के ऊपर कभी भरोसा मत करना, क्योंकि भाई वो कभी सुधर नहीं सकती। वैसे गाइस हमने तीनों शैतान मुर्गों को नॉर्मल कर दिया है, अभी हम यहाँ से आसानी से स्केप कर सकते हैं। बट यार नन से की लेने में थोड़ी सी परेशानी होगी। और यार भाई अभी वीडियो भी बहुत लंबा हो गया है, तो गाइस मैं सोच रहा हूँ हम नेक्स्ट वीडियो में नन से की लेंगे और यहाँ से स्केप करेंगे। तो गाइस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।